बॉलवर एक्टर विकी कौशल की बात करे तो विकी कौशल ने संजू और उरीद सर्जीकल स्ट्राइक जैसी मूवीज में अपनी दमदार एक्टिंग से ओडियन्स के दिल में कलग जगा बनाई है वहीं विकी कौशल की एक्टिंग को जहां इतना प्यार मिल रहा है वहीं विकी कौशल आने वाले समय में भी अपने फ्यांस को खुश करने वाले हैं बड़ी मूवीज के साथ उनके आने वाली फिल्मों में से एक है शहीद उधम सिंग की बायोपिक जिसमें वो हमें शहीद उधम सिंग के करेक्टर को प्ले करते हुए नजर आएंगे उसके बाद वो करन जोहर की तक्त में और अंगजेब का करेक्टर निभाते हुए भी नजर आएंगे वहीं अगर हम Vicky Kaushil के फिल्मी ग्राफ की और फिल्मों की बात करें तो Vicky Kaushil Booth फिल्म में भी नज़र आने वाले हैं तो जी हाँ Recently Booth फिल्म के जो पोस्टर से हमारे सामने आये थे और Booth Part 1 The Haunted Ship में Vicky Kaushil के साथ-साथ हमें बूमी पैड नेकर भी नज़र आने वाली है ये फिल्म पहले इसी साल नेवेंबर में रिलीज होने वाली थी लेकिन रिसेंटली इसको पोस्ट पॉन करके फेबरी 2020 में रिलीज करने का फैसला लिया गया है और 21 फेबरी 2020 की रिलीज डेट फाइनल की गई है बूत फिल्म के लिए वही इस फिल्म की खास बात ये है कि विकी कोशल की फर्स्ट हांटेड मुवी होने वाली है वैसे विकी कोशल का रिसेंटली ये बयान भी आया था कि उन्हें हांटेड मुवी से डर लगता है वो नहीं देखते हैं इस मुवी को देखेंगे क्योंकि उन्हें पता होगा कि और इस शिप का नाम रिवील नहीं किया गया है और अगर हम बात करें इस फिल्म की तो इस फिल्म की स्टोरी भी उसी इविंट पर बेस जै जो कुछ साल पहले मुंबई में हुआ था यह हॉंटेड इविंट जो भी मुंबई में हुआ था इस फिल्म में दिखाया जाएगा ये फिल्म की स्टोरियों से पर बेस्ड रख की जाएगी जिसके कारण फैंस को थोड़ी और एक्साइटमेंट हो सकती है इस फिल्म को देखने के लिए बागी देखना ये हुगा कि विकी कॉशल इस फिल्म में कैसे करेक्टर को प्ले करते हैं और कितना अच्छा रस्पॉंस मिलता है ओडियंस का विकी कॉशल की इस फिल्म भूत को